Three, two, one.
अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. तो आप सब कैसे हैं? और आप सब की दुआओं से हम सब भी खैरियत से हैं। तो फ़र्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग मैं welcome करती हूँ हमारे न्यू सब्सक्राइबर्स का। Thank you very much. सभी मुझे बहुत अच्छे से कमेंट्स, प्यारे प्यारे से कमेंट्स लिख रहे हैं। और साथ ही साथ एक रिक्वेस्ट है कि मेरे कमेंट्स करते साथ आप थोड़ा लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि लाइक बटन्स मेरे कम मिल रहे हैं। उरुसा जी ने करेक्ट आइडेंटिफाइड किया था, लाइक मेरे कम आ रहे हैं और मुझे मैसेजेस ज़्यादा आ रहे हैं। तो प्लीज़ जैसे आप मैसेजेस करें साथ ही साथ मुझे थोड़ा लाइक भी कर दीजिएगा, तो ये मेरी रिक्वेस्ट है। तो चलिए, हो गई थी जी नेक्स्ट डे की मॉर्निंग। मुझे बनानी थी मैगी बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट में। मैंने एक सिंपल सी मैगी बना दी, तो हो गया था उनका ब्रेकफास्ट। ये देखिए धूप कितनी ज़्यादा तेज़ थी, तो हमारा पानी जो हम पीते हैं तो मैं इधर बाहर ही स्टोर करती हूँ ये। तो इसको मैंने इस तरह से कपड़ा मैंने अच्छे से गीला कर दिया और इसको इस तरह से टाई कर दिया, तो इससे मेरा पानी थोड़ा सा अच्छा ठंडा ठंडा रहेगा। तो चलिए, मुझे जाना था जी कहीं बाहर, मैं मुझे कुछ वर्क है बाहर, तो इसलिए मुझे डेली निकलना पड़ रहा है थोड़ा सा। मैं बहुत बिज़ी हूँ, इसीलिए मैं लाइव में भी अटेंड नहीं कर सक रही हूँ। जैसे ही मैं इन सभी कामों से फ्री हो जाऊँगी, मैं ज़रूर आप सबके साथ लाइव में ज्वाइन होंगी। और साथ ही मीनारा जी भी कल ऑनलाइन थी, मैं थोड़ी देर के लिए बस आई थी जस्ट एंडिंग मोमेंट में, तो सॉरी। तो जैसे ही मेरे सारे काम ख़त्म होते हैं मैं फिर से आप सब लोगों को ज्वाइन करूँगी। तो जी आते आते हो गई थी जी शाम। तो मैं शाम में जब भी मेरा डिनर बनाती हूँ, जब मैं बाहर से लौटती हूँ तो इंस्टेंट मैं कुकिंग करती हूँ। तो मैंने कुकर ले लिया है, तो मैं अभी बना रही हूँ जी potato pulao. तो ये देखिए मैंने कुकर में ले लिया थोड़ा सा oil around four tablespoon and उसमें मैंने हाफ टेबल स्पून zeera ऐड कर दिया एंड साथ में टू greenchillies और वन Onion मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है। तो इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से फ्राई अप कर लूँगी अभी। जब भी मैं बाहर जाती हूँ मुझे टाइम ज़्यादा लग जाता है ना, तो इसलिए मैं कुकर यूज़ करती हूँ यूजुअली। तो ये देखिए Onion अच्छे से ब्राउन हो चुकी हैं। इस पॉइंट पर मैं ऐड कर दूँगी one tablespoon ginger and one tablespoon garlic और इनको मैं अच्छे से कर दूँगी जी मिक्स इवनली। मैं इसमें अच्छे से फाइनली इसको सारा मिक्सअप कर दूँगी जब तक कि अदरक लहसुन अच्छे से इसमें पक जाए। और ये देखिए अदरक लहसुन भी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अभी मैं ऐड कर दूँगी जी टमाटर और इसको भी मैं अच्छे से कर दूँगी मिक्स, ताकि टमाटर इसमें अच्छे से मेल्टअप हो जाए और इवनली सारा मसाला मिक्स हो जाए। साथ ही साथ मैं ऐड करूँगी इसमें ड्राई मसालास। इसमें मैंने ले लिया है around two and half tablespoon red chilli powder, ये छोटा वाला स्पून है मेरे पास, तो उससे मैंने टू टेबल स्पून डाला है। तो साथ में मैंने ले लिया हल्दी हाफ़ टेबल स्पून एंड थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी इसमें, ताकि ये सारे मसाले इवनली मिक्सअप हो जाएं और मसाला जले भी ना। और इस पॉइंट पर मैं ऐड कर दूँगी जी पोटैटोस। ये around three to four potatoes मैंने अच्छे से चॉप कर लिए थे इस तरह से। और साथ में मैंने half table spoon salt add किया। और थोड़ी सी मैं इसमें ऐड करूँगी जी Black Pepper साबुत, फाइव सिक्स साबुत ब्लैक पेपर्स में ऐड कर दिया है। और मैंने थोड़ा सा Chicken powder एंड धनिया, हरा धनिया मैंने इसमें ऐड कर दिया। अब इन सारे चीज़ों को मैं अच्छे से पका लूँगी। फिर इसमें ऐड कर दूँगी जी हॉट वाटर। और साथ ही साथ पास में मैंने पानी भी गर्म करने के लिए रख दिया था, ताकि मुझे जल्दी से जल्दी डिनर बनाना था। बहुत लेट हो चुका था मुझे ऑलरेडी डिनर बनाने के लिए। और ये थी जी टिप आज की, ये मेरी मम्मी की टिप थी। जब भी वो खाने बनाती थी तो साथ में अगर पुलाव बनाने वाली हैं, कुछ भी बनाने वाली हैं जिसमें वाटर भी यूज़ होता है, तो इसी तरह से वो नेक्स्ट चूल्हे पे पानी भी गर्म कर देती थी, ताकि इमीडिएट हम वहाँ से पानी इसमें ऐड करें और ये जल्दी से पक जाए। <laughs> तो मैं वही फार्मूला यूज़ करती हूँ। और ये देखिए मैंने ऐड कर दिया इसमें राइस और थोड़ा सा फूड कलर मैंने ऐड कर दिया हाफ टेबल स्पून एंड मैंने इसमें ऐड कर दिया थोड़ा सा देसी घी। और मैं कुकर अभी लगा दूंगी अराउंड थ्री विजिल्स के लिए। तो साथ में मैंने ले लिए जी एक कढ़ाई, मैं साथ में बना रही थी ड्राई Pepper chicken. तो मैंने ऑयल ले लिया कढ़ाई में, थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने ऐड कर दिया, वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का दोनों का पेस्ट। और साथ में मैंने ऐड कर दिया जी चिकन। तो इस चिकन को मैं अदरक लहसुन के पेस्ट में अच्छे से भून लूँगी। थोड़ा सा मैं नमक ऐड करूँगी हाफ टेबल स्पून। इसको अच्छे से भूनने के बाद मैंने ऐड कर दिया जी curd, around 300 grams of curd. और थ्री greenchillies मैंने ऐड कर दिया इसमें। अभी मैं इसको अच्छे से करूँगी जी मिक्स, ताकि दही अच्छे से इवनली मिक्स हो जाए चिकन में और greenchilli का टेस्ट भी इसमें इन्हांस हो जाए। तो चलिए करती हूँ मैं अपना देसी जुगाड़। टू टेबल स्पून भर के मैंने ले लिया है जी Black Pepper यहाँ पे, और इसको मैं हाथ की मदद से ही ग्राइंड करूँगी। मैं मिक्सर ग्राइंडर में इसको नहीं करूँगी मिक्स, इसी तरह से मैं इसको बनाऊँगी। इससे बहुत एकदम ट्रेडिशनल इसका टेस्ट आता है माशाल्लाह से। ये देखिए दरदरा से मैंने इसको इस तरह से मिक्स कर लिया। और ये देखिए चिकन भी मेरा अच्छे से गल रहा है। इस पॉइंट पर जी मैं ऐड कर दूंगी इसमें Black Pepper. आप चाहें तो zeera भी ऐड कर सकते हैं, मुझे ज़रूरत नहीं थी इस वक्त, तो जस्ट मैंने Black Pepper इसमें ऐड कर दिया है। और थोड़ा सा करी पत्ता मैं ऐड कर दूंगी।
और करूँगी फाइनली इसको अच्छे से मिक्स ताकि Black Pepper इवनली अच्छे से मिक्स हो जाए। और माशाल्लाह से इतनी टेस्टी रहती है ये ड्राई चिकन, मैं क्या बताऊँ, मुँह में पानी आ रहा है मेरे अभी भी। <laughs> मेरे घर में चिकन लवर्स हैं ज़्यादा ज़्यादा इन लोगों को चिकन ही पसंद आता है। मटन भी खाते हैं, मटन फ़िश सभी, बट चिकन तो मेरे यहाँ डेली ही बनता है ऑलमोस्ट। तो ये देखिए थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया था ताकि चिकन अच्छे से गल जाए। जस्ट हाफ ग्लास मैंने वाटर ऐड किया था। ये देखिए ये अच्छे से पकने के बाद इसका टेक्सचर कितने प्यारा सा आ रहा है। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी वाला चाहिए तो आप इसमें Onion भी ऐड कर सकते हैं। तो मुझे ये सिर्फ साइड डिश के लिए चाहिए था पुलाव के साथ, तो इस तरह से मैंने ये रेसिपी बना ली। और साथ में मैं स्प्रिंकल कर दूंगी इसमें थोड़ा सा हरा धनिया, जिससे इसका टेस्ट और टेक्सचर दोनों ही बहुत मज़े का लगता है। और एट लास्ट मेरे पास था थोड़ा सा लेफ्ट ओवर Black Pepper, तो एट लास्ट मैंने ये भी इस पर स्प्रिंकल कर दिया। और माशाल्लाह से ये देखिए पुलाव, potato pulao भी मेरा बनके एकदम से रेडी हो गया है माशाल्लाह से। ये देखिए कितना अच्छा यम्मी और टेस्टी था ये पुलाव। उसके साथ तो Black Pepper chicken का क्या कहना। तो हो गया था हमारा डिनर, यम्मी सा डिनर रेडी। तो चलिए करती हूँ मैं इसको सर्व। वेरी इजी स्टेप से और आराम से घर के ही होममेड मसालों से हम अच्छे से डिशेस बना सकते हैं। बस तरीका सबका अलग-अलग होता है। और बहुत बहुत thank you. आप तो मेरे साथ बहुत सारे cookingchannels भी मे-, मेरे साथ जुड़ चुके हैं, तो उन सब का मैं welcome करती हूँ और उन सबको, अ, अच्छे गुड लक मैं विश करती हूँ सब लोगों को उनकी कामयाबी के लिए भी। और साथ ही साथ चलिए आप भी मेरे लिए दुआ कीजिए और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं बट मुझे लाइक्स थोड़े कम आ रहे हैं, तो थोड़ा लाइक बटन भी दबा दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी एक यम्मी सी और एक छोटी सी रेसिपी के साथ आज का व्लॉग करती हूँ एंड। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़।